जय हिंद। देखिए आज का टॉपिक क्या हमारा nervous system यानी तंत्रिका तंत्र, ठीक है। इसमें हम प्रीवियस ईयर आपके क्वेश्चन करेंगे। देखते हैं तो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपका, मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सांस लेने को नियंत्रित करता है? बताइए वह कौन सा हिस्सा है जो आपका सांस को नियंत्रित करता है? तो कौन सा आपका वो मज्जा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट आपका रेनवियर के नोड्स सूक्ष्म रिक्त स्थान होते हैं जो बताइए किसमें पाया जाता है? तो बताइए तो किसमें पाया जाता है आपका? माइलिनकृत एक्सोन में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह कौन सा हिस्सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? बताइए तो कौन सा होता है वो? अग्र मस्तिष्क होता है, ठीक है। देखिए जो आपका मस्तिष्क है यानी ब्रेन है वो आपका तीन पार्टों में बटा हुआ है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और आपका पश्च मस्तिष्क, ठीक है। अग्र मस्तिष्क भी आपका बटा है, ठीक है, इसमें भी थैलेमस आते हैं और हाइपोथैलेमस आते हैं। मध्य मस्तिष्क भी आपका बटा है, इसमें आपका कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना आते हैं और सेरिब्रल पेंडिकल आते हैं। पश्च मस्तिष्क में आपका सेरिबेलम आता है और मेडुला ऑब्लोंगेटा आता है, ठीक है। देखते हैं क्वेश्चन, सूत्र युग्मन और द्रुमासम किससे संबंधित है आपके? तो वो स्नायु कोशिका से संबंधित हैं आपके। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन ऐच्छिक क्रिया नहीं है? बताइए, ठीक है। तो ऐच ऐच्छिक क्रिया कौन सी होती है जिनमें हमारी इच्छा हो वह, ठीक है, इच्छा हो, वो कैसी होती है? ऐच्छिक क्रियाएं। और जिनमें अनैच्छिक क्रियाएं कौन सी होती है जिनमें हमारी इच्छा ना हो, ठीक है। तो देखो ऐच्छिक क्रिया नहीं है, देखो कुर्सी पर घूमना ये हमारी ऐच्छिक क्रिया है, और पहले बंद करना यानी हम कोई चीज़ आपकी ऑन है उसको बंद या चालू कर सकते हैं। किसी वस्तु पर बात करना हमारी इच्छा होगी तो बात करेंगे, नहीं होगी तो नहीं करेंगे। पर हृदय का धड़कना ऐच्छिक क्रिया आपकी नहीं है, यह कैसी आपकी अनैच्छिक क्रिया है। कैसी? यह आपकी अनैच्छिक क्रिया है, ठीक है। यानी हृदय का धड़कना हमारे कंट्रोल में नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट आपका, मनुष्यों में अनैच्छिक क्रियाएं जैसे कि रक्त दबाव, लार और उल्टी को इस किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? बताइए। तो किसके द्वारा किया जाता है आप, आपका? मेडुला के द्वारा, मेडुला ओब्लांगटा के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, स्वैच्छिक कार्यों के लिए सुनिश्चितता, अंग विन्यास निर्वहन और शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए बनाए बताइए कौन उत्तरदायी होता है? तो आपका वो अनुमस्तिष्क उत्तरदायी होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, मनुष्य में ताप नियमन यानी थर्मोरेगुलेशन को बताइए किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो वो आपका हाइपोथैलेमस के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, मानव मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र होता है? बताइए। तो कौन होता है वो? सेरिब्रम होता है। ठीक है, देखो सेरिब्रम ही मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। ठीक है, इसी को क्या कहते हैं हम? प्रमस्तिष्क भी कहते हैं, प्रमस्तिष्क कहते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? बताइए। तो वो शरीर के कुल वजन का दो परसेंट होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, वैसे आपका तेरह सौ पचास ग्राम होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अनुमस्तिष्क के बारे में सही नहीं है? बताइए। ठीक है, अनुमस्तिष्क क्या होता है आपका? सेरिबेलम। ठीक है, सेरिबेलम क्या होता है आपका? अनुमस्तिष्क। बताइए इनके बारे में कौन आपका सही नहीं है? तो क्या नहीं है कि यह मस्तिष्क का काफ़ी छोटा भाग लगभग पच्चीस परसेंट होता है, यह आपका सही नहीं है। ठीक है, देखो अनुमस्तिष्क आपका हिंड ब्रेन यानी पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, मानव मस्तिष्क में ध्वनि का संवेदन कितनी देर तक बना रहता है? तो आपका वो पॉइंट वन सेकंड तक बना रहता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका, मैंने अपने हाथ को आगे से वापस खींच लिया, इस तरह की कार्रवाई के लिए कौन सा अंग जिम्मेदार है? बताइए। तो आपका मेरुदंड जिम्मेदार है। ठीक है, यानी स्पाइनल।
नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका मस्तिष्क भी शरीर का समन्वय केंद्र है, बताइए। तो मस्तिष्क आपका मुख्य है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका मानव मस्तिष्क का ग्राम में वजन कितना होता है? तो आपका वो तेरह सौ पचास यानी बारह सौ से चौदह सौ के बीच में होता है, ठीक है जी, ग्राम में आपका। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका अनुमस्तिष्क यानी सेरिबेलम बताइए किससे संबंधित है आपका? तो मांसपेशियों के घुमाव एवं नियंत्रण से संबंधित है। देखिए नेक्स्ट आपका बताइए कौन सा ऊतक न्यूरॉन से बना होता है जो आवेग प्राप्त करते हैं और संचालन करते हैं? ठीक है, तो वो नर्वस यानी तंत्र का ऊतक किससे बने होते हैं आपके? न्यूरॉन से बने होते हैं, ठीक है, नर्वस या तंत्रिका। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका इनमें से कौन सी एक तंत्रिका कोशिका है? बताइए। तो कौन है आपके वो? न्यूरॉन्स, ठीक है। और तंत्रिका ऊतक ऊतक की आपकी यूनिट का होती है यानी इकाई क्या होती है? तो आपकी वो न्यूरॉन ही होती है, ठीक है। तंत्रिका ऊतक की इकाई क्या होती है आपकी? न्यूरॉन होती है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका तंत्रिका आवेग की प्रकृति होती है, तो आपकी वो विद्युत रासायनिक होती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका बताइए कौन खांसी और छींकने जैसी अनैच्छिक गतिविधियों को नियंत्रित करता है? तो कौन करता है आपका वो? मज्जा करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका बताइए दो न्यूरॉन के बीच का स्थान होता है, जो आपके दो न्यूरॉन्स होते हैं उनके बीच का स्थान आपका क्या कहलाता है? तो वो आपका सिनेप्स कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका दो न्यूरॉन के बीच जंक्शन को क्या कहते हैं? तो आपका वो सूत्र युग्मन कहते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है प्रत्येक न्यूरॉन एक साइटोन यानी सेल बॉडी से निर्मित होता है जिसमें से कई छोटी छोटी शाखाएं निकलती हैं। बताइए उन शाखाओं को क्या कहते हैं हम? तो उनको हम धूमिकाएं कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी राइट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सा अनुमस्तिष्क के लिए सही नहीं है? बताइए जो अनुमस्तिष्क के लिए आपका कौन सही नहीं है?
तो आपका कि यह बोलने, देखने, सूंघने, स्वाद लेने, सुनने, बुद्धिमत्ता इत्यादि जैसी गतिविधियों को नियंत्रित करता है, यह आपका सही नहीं है। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन सा प्रमस्तिष्क के बारे में सही नहीं है? बताइए। तो कौन आपका सही नहीं है? यह प्रमस्तिष्क मांसपेशी की गतिविधि का समन्वय करता है, यह आपका सही नहीं है। Option number D right answer. Next
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से किन गतिविधियों में स्वैच्छिक मांसपेशियां कार्यान्वित होती हैं? बताइए। तो देखो मेढक का कूदना कैसा आपका स्वैच्छिक है, ठीक है। देखो पेट में भोजन की गति ये आपकी अनैच्छिक क्रिया है। हृदय का धड़कना भी आपकी अनैच्छिक क्रिया है। हाथ से लिखना ये भी आपका ऐच्छिक क्रिया है, यानी ए और डी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अनुमस्तिष्क के बारे में सही नहीं है? बताइए। जो आपका सेरिबेलम होता है, क्या सेरिबेलम होता है उसके बारे में क्या सही नहीं है आपका? तो वो देखो इसमें दो भाग होते हैं जिन्हें प्रमस्तिष्क गोलार्ध कहा जाता है, ये आपकी बात सही नहीं है। यह मस्तिष्क के पिछले क्षेत्र में स्थित होता है, यह सही है। यह पश्च मस्तिष्क का एक भाग होता है, यह भी सही है। यह मस्तिष्क का काफ़ी छोटा भाग लगभग यानी बारह परसेंट होता है, यह भी सही है। यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही नहीं है और ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका ऑलफैक्ट्री शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बताइए। तो किससे आपका वो गंध से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट आपका, एक न्यूरॉन के कोशिका रखना को क्या कहा जाता है? बताइए। तो उसको सोमा कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है एल्कोहल शरीर में पहुंचकर निम्नलिखित प्रभाव दिखाता है। बताइए जो एल्कोहल है वो शरीर में क्या करता है आपका वो? तो आपका संवेदनाशीलता को कम कर देता है। Option number B right answer. Next देखिए नेक्स्ट आपका बताइए किसका अपघटन मानव में अल्जाइमर रोग का अभिलक्षण है? तो वो मस्तिष्क कोशिका का अपघटन ही मानव में अल्जाइमर रोग पैदा करता है। Option number C right answer. Next देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? तो आपका 1350 ग्राम का क्या होता है? मानव मस्तिष्क होता है। Option number A right answer है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका ग्रे मैटर में होता है। बताइए जो ग्रे मैटर है उसमें आपका क्या होता है? तो काफ़ी संख्या में तंत्रिका कोश के निकाय होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका क्रेनियम यानी कपालिका के ऊपरी भाग को ढकने वाली मांसपेशी का नाम है, बताइए तो उसका क्या नाम है? तो गेलिया एपोन्यूरोटिका उसका नाम है। किसको? जो आपकी कपालिका होती है, ठीक है, ऊपरी भाग को जो ढकते हैं उसका क्या नाम है? गैलिया एपोन्यूरोटिका। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका मनुष्य के शरीर में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या है, बताइए। देखो क्रेनियल समझ रहे हैं ना आप, कपाल तंत्रिका, ठीक है, कपाल तंत्रिका, इसमें आपको कितने होती हैं? देखो 12 जोड़ी होती हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। और देखो जो मेरुरज्जु तंत्रिकाएं होती हैं, कौन सी? मेरुरज्जु तंत्रिकाएं, वो आपकी कितनी होती हैं? 31 जोड़ी होती हैं वो, ठीक है। कपाल तंत्रिका आपकी 12 जोड़ी होती हैं, मेरुरज्जु तंत्रिका आपकी 31 जोड़ी होती हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका स्तनपायियों में मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग जिससे मनुष्य अपनी फसल पैदा कर सकते हैं, मशीन का आविष्कार कर सकते हैं और भाषा कला विकसित कर सकते हैं, बताइए वह कौन सा भाग होता है? तो वह आपका सेरिब्रम होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, देखिए सेरिब्रम किससे संबंधित है आपका? तो आपका वो मस्तिष्क से संबंधित है, ठीक है। देखो सेरिब्रम आपका बुद्धिमत्ता के लिए जाना जाता है, ठीक है, बुद्धिमत्ता के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है न्यूरॉन इकाई है, बताइए जो न्यूरॉन है वो किसकी इकाई है आपकी? तो तंत्रिका ऊतक की इकाई है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका जीव विज्ञान की दृष्टि से शरीर के सभी प्रकार के उद्दीपनों का ग्रहण किस तंत्र द्वारा होता है? तो आपका वो तंत्रिका तंत्र द्वारा होता है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट।